जिया का हुआ बेबीकार से बड़ा छगड़ा अभिशेक ने दिया जिया को गदी का टाइग वल्बिक बॉस के घर में हमने देखा कि जिया अभिशेक से पूठती है कि तो बीच में क्यों कूद रहा था हमारी लडाई में अभिशेक इसे अपने زिंदगी का सबसे लॉजिकल आज तक की सुनी बात बताते हैं कि किसी के हेल्थ से किसी को प्रॉब्लम हो सकती है अभिशेक जिया को बताते है कि साइरस ने भी जिया के लिए का आद कि वो मनीशा को बुली कर रही है वहीं जिया इस बात को एगरी नहीं कर रही होती अब इशेक कहते हैं कि अगर घर में कुछ भी गलत होगा तो वो तो आवाज उठाएंगे ही अब इशेक जिया के आधी से ज्यादा बातों को गलत बताते हैं वहीं मनिशा जिया से common sense ना होने की बात कह रही होती है बेबी का कहती है कि जिया अपने खुनस निकाल रही है कैप्टन बनने के बाद सभी घरवालों से अब इनाश जिया को समझाने की कोशिश करते हैं अगर घरवालों को चांस मिलेगा तो सब उनके अगेंस्ट होंगे अब इनाश जिया से मैज़ोरीटी अपने साथ बनाये रखने की उन्हें इडवाइस भी देते हैं वही बेबी का जिया के सल्फ सेंटर इट बस होने की बात कहती है वेबी का पूझा को जिया की कही बात भी बताती है मनीश अब जिया का असली रूफ सभी घरवालों के सामने आने की बात भी कहती है वही पूझा बताती है कि पावर स्टाइडम आदने का सही कैरेक्टर सभी के सामने लाकर रख देता है साइरस जिया के बात को गलत बताते हैं और उनके खिलाफ वोट आउट करने की बात भी मनीश और अभी शेक से कहते हैं वही मनीश जिया की फोटो के लिए कही बात भी साइरस को बताती है ऐसे ही अपडेट्स के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करें